नमस्कार, आप सभी का हार्दिक स्वागत है anvira education के इस youtube channel पर और मैं संपत लीड आप सभी को राजस्थान computer anudeshak bharti की तैयारी करवा रहा हूं, जिसके अंडर हम जो है फर्स्ट पेपर की तैयारी के लिए जो है rajasthan gk के इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को डेली डिस्कस कर रहे हैं और फिर इन्हीं क्वेश्चंस में से आपको इस वीडियो के अंत में जो है क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो आज जो अपना वीडियो है वो 571 नंबर क्वेश्चन से शुरू हो रहा है। आपको बता देता हूं कि इससे पहले 570 क्वेश्चन मैंने राजस्थान की हिस्ट्री से संबंधित जो है पढ़ा दिए हैं और कुछ क्वेश्चन और बचे हैं, मतलब 600 क्वेश्चन का मेरा टारगेट है, तो उसको पूरा करने के लिए यहाँ पर जो है कंटिन्यू मैं आपको पढ़ाए जा रहा हूं। तो आप सभी जो है वीडियो को जरूर लाइक कीजिएगा, अपने दोस्तों के साथ शेयर भी जरूर कर दीजिएगा, ठीक है। और पहली बार चैनल के साथ जुड़े हैं तो Subscribe कर लीजिएगा ताकि डेली आप इस सीरीज को ज्वाइन कर सकें। तो क्वेश्चन नंबर 571 है आपका, मारवाड़ री मारवाड़ की पन्ना धाई किसे कहा जाता है? मारवाड़ की पन्ना धाई किसे कहा जाता है? तो इस प्रश्न का उत्तर होगा गोरा धाई को कहा जाता है। प्रश्न संख्या 572 है, राजा अजीत सिंह ने किन किन ग्रंथों की रचना की थी? राजा अजीत सिंह ने किन किन ग्रंथों की रचना की है? तो इस प्रश्न का उत्तर होगा गुण सागर, दुर्गा पाठ भाषा, निर्वाण दुहा, अजीत सिंह रा कहिया दुआ और गज उद्धार। ये जो है राजा अजीत सिंह ने जो है इन ग्रंथों की रचना की है। तो याद कर लीजिएगा, गुण सागर, दुर्गा पाठ भाषा, निर्वाण दुहा, अजीत सिंह रा कहिया दुआ और गज उद्धार, ये आपके इनके द्वारा जो है ग्रंथ रचना की गई है आपके राजा अजीत सिंह के द्वारा। प्रश्न संख्या 573 आपके सामने है, डॉक्टर गौरीशंकर हीराचंद ओझा ने किस राजा को कान का कच्चा कहा है? डॉक्टर गौरीशंकर हीराचंद ओझा ने किस राजा को कान का कच्चा कहा है? तो इस प्रश्न का उत्तर होगा राजा अजीत सिंह को। प्रश्न संख्या 574 है आपका, वीर शिरोमणि दुर्गादास के पिता का नाम क्या था? वीर शिरोमणि दुर्गादास के पिता का नाम क्या था? तो इस प्रश्न का उत्तर होगा आशकरण। प्रश्न संख्या 575 है, वीर दुर्गादास का जन्म कब व कहां पर हुआ था? वीर दुर्गादास का जन्म कब व कहां पर हुआ था? तो इस प्रश्न का उत्तर होगा 13 अगस्त 1638 को सालवा गांव में, ठीक है, सालवा गांव में वीर दुर्गादास का जो जन्म है वो 13 अगस्त 1638 में सालवा गांव में हुआ था। प्रश्न संख्या 576 है आपका, जेम्स टॉड ने राठौड़ों का यूलिसेस किसे कहा है? जेम्स टॉड ने राठौड़ों का यूलिसेस किसे कहा है? तो इस प्रश्न का उत्तर होगा वीर दुर्गादास को। प्रश्न संख्या 577, अभ्युदय राजरूपक अमर चंद्रिका की रचना किसने की थी? अभ्युदय राजरूपक और अमर चंद्रिका की रचना किसने की थी? तो इस प्रश्न का उत्तर होगा आपके अभ्युदय की की थी आपके भट्ट जगजीवन ने की थी, राजरूपक की की थी वीर भाण ने, और अमर चंद्रिका की जो रचना है वो किसने की थी? सुरती मिश्र ने। तो अगेन रिपीट कर रहा हूं, अभ्युदय की रचना भट्ट जगजीवन ने की थी, राजरूपक की की थी वीर भाण ने, और अमर चंद्रिका की रचना की थी सुरती मिश्र ने। प्रश्न संख्या 578 है आपका, डंगा का युद्ध कब हुआ था? तो डंगा का युद्ध कब हुआ था? इस प्रश्न का उत्तर होगा 1972 ईस्वी में हुआ था। प्रश्न संख्या 579 है, सांबर की संधि कब हुई थी? तो सांबर की संधि कब हुई थी? तो इस प्रश्न का उत्तर होगा पांच जनवरी पंद्रह सौ पांच जनवरी सत्रह सौ इक्यानवे को हुई थी सांबर की संधि, ठीक है। सांबर की संधि कब हुई थी भाई? 5 जनवरी पंद्रह, सत्रह सौ इक्यानवे ईस्वी को। आगे प्रश्न संख्या 580 है, भीम प्रबंध नामक संस्कृत काव्य का संबंध किससे है? भीम प्रबंध नामक संस्कृत काव्य का संबंध किससे है? तो इस प्रश्न का उत्तर होगा महाराजा भीम सिंह से।
महाराजा भीम सिंह से जो है आपका भीम प्रबंध नामक संस्कृत काव्य का संबंध है। प्रश्न संख्या पांच सौ इक्यासी, अजमेर के मेयो कॉलेज की स्थापना के समय किस राजा ने एक लाख रुपए का चंदा दिया था? वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, वीआई कर दीजिएगा। ठीक है, अजमेर के मेयो कॉलेज की स्थापना के समय किस राजा ने एक लाख रुपए का चंदा दिया था? तो इस प्रश्न का उत्तर होगा महाराजा तख्त सिंह ने। प्रश्न संख्या पांच सौ बयासी आपका पोलो का घर किसे कहा जाता है? पोलो का घर किसे कहा जाता था? तो इस प्रश्न का उत्तर होगा जोधपुर को कहा जाता था। प्रश्न संख्या पांच सौ तिरासी आपका de facto ruler of Jodhpur state किसे कहा जाता था? De facto ruler of Jodhpur state किसे कहा जाता था? तो इस प्रश्न का उत्तर होगा मारवाड़ के तत्कालीन चीफ मिनिस्टर डोनाल्ड फील्ड को कहा जाता था। De facto ruler of Jodhpur state किसे कहा जाता था? तो इस प्रश्न का उत्तर होगा मारवाड़ के तत्कालीन चीफ मिनिस्टर डोनाल्ड फील्ड को। प्रश्न संख्या पांच सौ चौरासी, उमेद भवन पैलेस का निर्माण किसने करवाया था? तो उमेद भवन पैलेस का निर्माण किसने करवाया था? तो इस प्रश्न का उत्तर होगा महाराजा उमेद सिंह ने करवाया था। ठीक है, यहां पर आप उमेद सिंह से उमेद भवन के जो पैलेस का जो है वो पॉइंट आप इसमें कनेक्ट कर सकते हैं, याद कर सकते हैं। प्रश्न संख्या पांच सौ पिचासी है आपका, उमेद भवन पैलेस को किस नाम से जाना जाता है? उमेद भवन पैलेस को किस नाम से जाना जाता है? तो इस प्रश्न का उत्तर होगा छित्र पैलेस के नाम से। चित्तर पत्थर से निर्मित होने के कारण इसको चित्र पैलेस के नाम से जाना जाता है और उमेद भवन पैलेस जो है वो इसका ये दूसरा नाम भी है। प्रश्न संख्या पांच सौ छियासी है, the Jodhpur legislative the Jodhpur legislative assembly rules का अनुमोदन कब व किसने किया था? The Jodhpur legislative assembly rules का अनुमोदन कब व किसने किया था? तो इस प्रश्न का उत्तर होगा महाराजा उमेद सिंह ने 28 मार्च उन्नीस सौ सैंतालीस को किया था। प्रश्न संख्या पांच सौ सत्तासी, बीकानेर का संस्थापक कौन था? तो बीकानेर का संस्थापक कौन था भाई? राव बीका था। प्रश्न संख्या पांच सौ अट्ठासी, करमचंद वंशोत्कीर्षण काव्य में बीकानेर नगर का नाम क्या दिया गया है? करमचंद वंशोत्कीर्षण काव्य में बीकानेर नगर का नाम क्या दिया गया था? तो प्रश्न का उत्तर होगा आपके विक्रमपुर। प्रश्न संख्या पांच सौ उन्नबे, कलयुग का कर्ण किसे कहा जाता है? कलयुग का कर्ण किसे कहा जाता है? तो इस प्रश्न का उत्तर होगा राव लूण कर्ण को। कलयुग का कर्ण किसे कहा जाता है भाई? राव लूण कर्ण को कहा जाता है। प्रश्न संख्या पांच सौ नब्बे, लूण कर्ण सर झील का निर्माण किसने करवाया? लूण कर्ण सर झील का निर्माण किसने करवाया? तो इस प्रश्न का उत्तर होगा रा, रा, राव लूण कर्ण ने। ठीक है, ये भी आप लूण कर्ण से यहां पर लगा सकते हैं। लूण कर्ण का लूण कर्ण सर झील का जो निर्माण है वो लूण कर्ण ने करवाया था, राव लूण कर्ण ने। प्रश्न संख्या पांच सौ इक्यानवे, पहोबा या साहेबा का युद्ध किन के बीच हुआ था? तो पहोबा या साहेबा का युद्ध किन के बीच हुआ था? इस प्रश्न का उत्तर होगा राव जैतसी व मालदेव के बीच हुआ था। पहोबा या साहेबा का युद्ध जो है वो राव जैतसी व मालदेव के बीच युद्ध जो है ये दो युद्ध जो है हुआ था। अभी तक मेरे जो भी साथी ने अगर वीडियो को लाइक नहीं किया तो जल्दी से लाइक कर दें, सब्सक्राइब भी जरूर कर दीजिएगा। प्रश्न संख्या पांच सौ बानवे है, बेली किशन रुक्मिणी री, बेली किशन रुक्मिणी री नामक प्रसिद्ध काव्य ग्रंथ की रचना किसने की थी? बेली किशन रुक्मिणी री नामक प्रसिद्ध काव्य ग्रंथ की रचना किसने की थी? इस प्रश्न का उत्तर होगा पृथ्वीराज ने।
प्रश्न संख्या पांच सौ तिरानवे, राजपूताने का कर्ण किसे कहा जाता है? तो राजपूताने का जो कर्ण है वो किसे कहा जाता है? महाराजा राय सिंह को कहा जाता है। प्रश्न संख्या पांच सौ चौरानवे है, दत्ताणी का युद्ध कब हुआ था? तो दत्ताणी का युद्ध जो है वो पंद्रह सौ तेईस ईस्वी में हुआ था। प्रश्न संख्या पांच सौ पंचानवे, शाही सल्तनत का आधार किसे कहा गया? तो शाही सल्तनत का आधार किसे कहा गया? इस प्रश्न का उत्तर होगा राय सिंह को कहा गया है। आगे प्रश्न संख्या पांच सौ छियानवे है, महाराजा कर्ण सिंह के पुत्रों का नाम क्या था? तो महाराजा कर्ण सिंह के पुत्रों का नाम क्या था भाई? केसरी सिंह और पदम सिंह। केसरी सिंह व पदम सिंह जो है महाराजा कर्ण सिंह के पुत्रों का नाम था। प्रश्न संख्या पांच सौ संतानवे, साहित्यम, साहित्य कल्पद्रुम, साहित्य कल्पद्रुम, कर्णभूषण व काव्य डाकिनी रचनाओं का संबंध जो है वो आपके किससे है? तो साहित्य कल्पद्रुम, कर्णभूषण व काव्य डाकिनी नामक जो रचना है उनका संबंध महाराजा कर्ण सिंह से है। आगे बढ़ते हैं प्रश्न संख्या पांच सौ अंठानवे के ऊपर, कर्णभूषण व काव्य डाकिनी की रचना किसने की थी? तो कर्णभूषण व काव्य डाकिनी की रचना किसने की थी? इस प्रश्न का उत्तर होगा गंगानंद मैथिली ने। प्रश्न संख्या पांच सौ निन्यानवे है, माही मरातिब की उपाधि किसे दी गई थी? तो माही मरातिब की उपाधि किसे दी गई थी? इस प्रश्न का उत्तर होगा महाराजा अनूप सिंह को। माही मरातिब की उपाधि किसे दी गई थी? महाराजा अनूप सिंह को। प्रश्न संख्या छह सौ, अनूप विवेक, काम प्रबोध, काम प्रबोध, श्राद्ध प्रयोग चिंतामणि व संस्कृत ग्रंथों की रचना किसने की थी? अनूप विवेक, काम प्रबोध, श्राद्ध प्रयोग चिंतामणि जो संस्कृत ग्रंथ है इनकी रचना किसने थी, की थी भाई? महाराजा अनूप सिंह ने की थी। तो साथियों ये थे हमारे आज के इंपॉर्टेंट थर्टी क्वेश्चंस। अगर आपको ये आज का वीडियो अच्छा लगा है तो जल्दी से लाइक कर दीजिए, सब्सक्राइब कर दीजिए। अब आपके सामने इनमें से कुछ क्वेश्चंस आ रहे हैं जिनका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में देना है। चलिए शुरू करते हैं। तो साथियों रिवीजन के तौर पर अब इन क्वेश्चन को ले रहे हैं। अब इनमें से जिन प्रश्नों का आंसर मिसिंग है उनका आंसर आपको बताना है। तो देखिए प्रश्न संख्या पांच सौ इकहत्तर से मारवाड़ की पन्नादाई किसे कहा गया? गोरादाई को। राजा अजीत सिंह ने किन किन ग्रंथों की रचना की थी? गुण सागर, दुर्गा पाठ भाषा, निर्माण दुहा, अजीत सिंह कहिया दुआ और गज उद्धार। आगे वाला जो प्रश्न है इसका आंसर आपको बताना है। डॉक्टर गौरीशंकर हीराचंद ओझा ने किन किस राजा को जो है कान का कच्चा कहा है? डॉक्टर गौरीशंकर हीराचंद ओझा ने किस राजा को कान का कच्चा कहा है? तो प्रत्येक क्वेश्चन जो आपके सामने मिसिंग रहेगा उसके लिए आपके पास जो दस सेकंड का समय रहेगा, ठीक है, तो उसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में देना है। तो यहां पर इसका आंसर जल्दी से कमेंट बॉक्स में बताएं। दस सेकंड का समय शुरू हो चुका है। तो देखिए यहां पर आपके सामने इस प्रश्न का उत्तर लेके आ रहा हूं। डॉक्टर गौरीशंकर हीराचंद ओझा ने किस राजा को कान का कच्चा कहा है? तो इस प्रश्न का उत्तर होगा आपके राजा अजीत सिंह को। वीर शिरोमणि दुर्गादास के पिता का नाम क्या था? आशकरण। वीर दुर्गादास का जन्म कब व कहां पर हुआ था? तेरह अगस्त सोलह सौ अड़तीस को सालवा गांव में। जेम्स टॉड ने राठौड़ों का यूलिसेस किसे कहा है? जेम्स टॉड ने राठौड़ों का यूलिसेस किसे कहा है? जल्दी से इस प्रश्न का उत्तर कमेंट बॉक्स में बताएं सभी।
तो देखिए जेम्स टॉड ने राठौड़ों का यूलिसेस किसे कहा है? इस प्रश्न का उत्तर होगा आपके वीर दुर्गादास को। प्रश्न संख्या 577 है आपका, अभ्युदय राजरूपक अमर चंद्रिका की रचना किसने की थी? अभ्युदय की की थी आपके भट्ट जगजीवन ने, राजरूपक की की थी वीर भाण ने, अमर चंद्रिका की की थी सुरती मिश्र ने। प्रश्न संख्या पांच सौ इकहत्तर है, डंगा का युद्ध कब हुआ था? उन्नीस सौ बहत्तर में। सांबर की संधि कब हुई थी? पांच जनवरी पंद्रह सौ, सत्रह सौ इक्यानवे में। पांच जनवरी सत्रह सौ इक्यानवे को सांबर की संधि हुई थी। आगे प्रश्न संख्या पांच सौ अस्सी है, भीम प्रबंध नामक संस्कृत काव्य का संबंध किससे है? महाराजा भीम सिंह से। प्रश्न संख्या पांच सौ इक्यासी, अजमेर के मेयो कॉलेज की स्थापना के समय किस राजा ने एक लाख रुपए का चंदा दिया था? महाराजा तख्त सिंह ने। आगे वाला प्रश्न का उत्तर कमेंट बॉक्स में लिखे, पोलो का घर किसे कहा जाता था? पोलो का घर किसे कहा जाता था? जल्दी से बताएं भाई। तो देखिए पोलो का घर किसे कहा जाता था? इस प्रश्न का उत्तर होगा आपके जोधपुर को कहा जाता था। आगे प्रश्न संख्या पांच सौ तिरासी आपका, de facto ruler of Jodhpur state किसे कहा जाता था? De facto ruler of Jodhpur state किसे कहा जाता था? मारवाड़ के तत्कालीन चीफ मिनिस्टर डोनाल्ड फील्ड को कहा जाता था। प्रश्न संख्या पांच सौ चौरासी है, उमेद भवन पैलेस का निर्माण किसने करवाया था? तो उमेद भवन पैलेस का निर्माण किसने करवाया था? महाराजा उमेद सिंह ने करवाया था। प्रश्न संख्या पांच सौ पिचासी आपका, उमेद भवन पैलेस को किस नाम से जाना जाता है? तो उमेद भवन पैलेस को किस नाम से जाना जाता है? इस प्रश्न का उत्तर होगा चित्र पैलेस या चित्र पत्थर से निर्मित होने के कारण इसको चित्र पैलेस भी कहा जाता है और उमेद भवन पैलेस का भी ये दूसरा नाम है चित्र पैलेस। प्रश्न संख्या पांच सौ छियासी आपका, the Jodhpur legislative assembly rules का अनुमोदन कब व किसने किया था? महाराजा उमेद सिंह ने अट्ठाईस मार्च उन्नीस सौ सैंतालीस को किया था। आगे वाला प्रश्न है, बीकानेर का संस्थापक कौन था? तो जल्दी से इस प्रश्न का उत्तर बताएं, बीकानेर का संस्थापक कौन था? तो देखिए बीकानेर का संस्थापक कौन था? इस प्रश्न का उत्तर होगा आपके राव बीका। बीका से बीकानेर याद रख लेना। करमचंद वंशोत्कीर्षण काव्यम में बीकानेर नगर का नाम क्या था? विक्रमपुर था भाई। आगे प्रश्न संख्या पांच सौ उन्नबे, कलयुग का कर्ण किसे कहा जाता है? कलयुग का कर्ण किसे कहा जाता है? जल्दी से कमेंट बॉक्स में उत्तर बताएं। तो देखिए कलयुग का कर्ण किसे कहा जाता है? इस प्रश्न का उत्तर होगा आपके राव लूण कर्ण को। लूण कर्ण सर झील का निर्माण किसने करवाया था? राव लूण कर्ण। ये इससे ही भी याद रख सकते हैं आप, एक कर्ण से आपके कलयुग का कर्ण यानी कर्ण से आपके लूण कर्ण बनेगा और लूण कर्ण से यहां पर आपके जो है लूण कर्ण सर झील भी बनती है। आगे पहोबा या साहिबा का युद्ध किनके बीच हुआ था? राव जैतसी व मालदेव के बीच। आगे वाला प्रश्न है आपके लिए, बेली किशन रुक्मणी नामक प्रसिद्ध काव्य ग्रंथ की रचना किसने की थी? बेली किशन रुक्मणी नामक प्रसिद्ध काव्य ग्रंथ की रचना किसने की थी? जल्दी से इसका उत्तर कमेंट बॉक्स में बताएं।
तो देखिए इस प्रश्न का उत्तर आपके सामने लेके आ रहा हूं। बेली किशन रुक्मणी नामक प्रसिद्ध काव्य ग्रंथ की रचना किसने की थी? इस प्रश्न का उत्तर होगा आपके पृथ्वीराज ने। राजपुताने का कर्ण किसे कहा जाता है? महाराजा राय सिंह को। दत्ताणी का युद्ध कब हुआ था भाई? पंद्रह ईस्वी को। आगे पांच सौ पंचानवे प्रश्न है, शाही सल्तनत का आधार किसे कहा गया है? तो शाही सल्तनत का आधार किसे कहा गया है? इस प्रश्न का उत्तर देखिए आप जल्दी से जल्दी कमेंट बॉक्स में बताएं। सॉरी, तो देखिए इस प्रश्न का उत्तर आपके सामने, शाही सल्तनत का आधार किसे कहा जाता है? राय सिंह को। प्रश्न संख्या पांच सौ छियानवे है, महाराजा कर्ण सिंह के पुत्रों का क्या नाम था? महाराजा कर्ण सिंह के पुत्रों का क्या नाम था? केसरी सिंह व पद्म सिंह। साहित्य कल्पद्रुम, कर्णभूषण व काव्य डाकिनी रचनाओं का संबंध किससे है? तो इस प्रश्न का जल्दी से जल्दी सभी कमेंट बॉक्स में उत्तर बताएं। तो देखिए आपके सामने प्रश्न संख्या पांच सौ संतानवे का उत्तर लेके आ रहा हूं। साहित्य कल्पद्रुम, कर्णभूषण तथा काव्य डाकिनी रचनाओं का संबंध किससे? महाराजा कर्ण सिंह से। प्रश्न संख्या पांच सौ अंठानवे है, कर्णभूषण व काव्य डाकिनी की रचना किसने की थी? तो इसका उत्तर होगा आपके गंगानंद मैथिली ने। माही मरातिब की उपाधि किसे दी गई थी? जल्दी से इसका उत्तर कमेंट बॉक्स में बताएं भाई। माही मरातिब की उपाधि किसे दी गई थी? तो देखिए माही मरातिब की उपाधि किसे दी गई थी? इस प्रश्न का उत्तर होगा आपके महाराजा अनूप सिंह को। और प्रश्न संख्या छह सौ था आपके अनूप विवेक, काम प्रबोध, साध प्रयोग, चिंतामणि संस्कृत ग्रंथों की रचना किसने की थी? इस प्रश्न का उत्तर होगा महाराजा अनूप सिंह ने। तो साथियों ये था हमारा आज का इंपॉर्टेंट थर्टी क्वेश्चंस का वीडियो सीरीज। अगर आपको अच्छा लगा तो दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिएगा। इस वीडियो को इसी प्रकार आप डेली चैनल को सपोर्ट करते रहें, क्योंकि आपका सपोर्ट है तभी हमारा चैनल जो है आगे बढ़ पाएगा, वरना हम जो है अभी भी उसी पायदान पर हैं। ठीक है, स्पेशल आपके लिए टेन के सब्सक्राइबर स्पेशल दो हजार एमसीक्यू की भी एक टेस्ट सीरीज लाई जा रही है, जिसको आप सभी डाउनलोड कर पाएंगे बिल्कुल फ्री में, और कंप्लीट जो बुक्स रेडी की गई हैं वो भी आप टेन के सब्सक्राइबर स्पेशल इवेंट में फ्री में डाउनलोड कर पाएंगे। ठीक है, और बाकी आप लेटेस्ट अपडेट प्राप्त करने के लिए हमारे इंस्टाग्राम और फेसबुक पेज anvira education से जरूर जुड़िएगा। इसी के साथ मैं संपत लीडर आप सभी से अलविदा लेता हूं। जय हिंद, जय भारत।